स्वागत है दोस्तों आपका हमारी YouTube channel digital door में, जहां आपको मिलती है डिजिटल मार्केटिंग से related premium knowledge free of cost. दोस्तों आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक है how to index your backlink fast on Google. दोस्तों इसमें हम उन टेक्निक्स के बारे में बात करेंगे जो आपको हेल्प करेंगे आपकी वेबसाइट के लिए क्रिएटेड backlinks को Google में इंडेक्स करने के लिए। तो वो टेक्निक्स कौन सी है, आइए चलते हैं अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर और जान लेते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप देख सकते हैं कि हम अपनी कंप्यूटर स्क्रीन पर आ चुके हैं। तो चलिए बढ़ते हैं आगे और देखते हैं उस पहली टेक्निक को जिससे हम अपने बैकलिंक इंडेक्स कर सकते हैं। दोस्तों इस टेक्निक का यूज़ करने के लिए हमारे पास इन दो चीज़ों का होना बहुत ज़रूरी है। एक, हमारे पास एक ब्लॉगर वेबसाइट मौजूद होनी चाहिए, ध्यान रखिए आपकी मनी साइट ना हो, और दूसरा वो प्रॉपर्टी आपके सर्च कंसोल में ऐड हो। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि इसे एग्जीक्यूट कैसे करना है। तो सबसे पहले हमें अपने ब्लॉगर अकाउंट पे जाकर न्यू पोस्ट पर क्लिक करना होगा। जब हम इस इंटरफेस पर पहुंच जाएंगे तो हम यहाँ पे टाइटल कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे लिख देता हूँ 50 backlinks वेबसाइट्स, और यहाँ पे हमें उन लिंक्स को पेस्ट करना होगा जो हमारी backlinks हैं। दोस्तों जैसे आप देख सकते हैं मेरे पास ये कुछ backlinks हैं, इन्हें मैं कॉपी कर लेता हूँ और कॉपी करने के बाद हम इन्हें यहाँ पर पेस्ट कर देंगे, बिल्कुल इस तरह से। दोस्तों ध्यान रखें कि बहुत ज़्यादा लिंक्स पेस्ट ना करें और उसके बाद यहाँ पे आप पब्लिश बटन पर क्लिक करें, कंफर्म करें और इसे पब्लिश होने का वेट करें। दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं कि हमारे हमारा ब्लॉग पब्लिश हो चुका है। तो अब हम इसके यूआरएल को कॉपी करेंगे। पहले हम व्यू पे जाएंगे और उसके बाद हम इसके यूआरएल को कॉपी कर लेंगे। जब हम इसके यूआरएल को कॉपी कर लेंगे तो हम सर्च कंसोल पर जाएंगे और उस प्रॉपर्टी को चूज़ करेंगे जो हमारी ब्लॉगर वेबसाइट है। उसके बाद हम इंस्पेक्ट यूआरएल पे जाएंगे और यहाँ पर अपना यूआरएल पेस्ट कर देंगे, एंटर करेंगे। तो दोस्तों देखेंगे आप थोड़ा ये टाइम लेगा, लेकिन यहाँ से यहाँ के बाद हमारे ये यूआरएल पर इंडेक्स हो जाएगा यूआरएल। तो रिक्वेस्ट इंडेक्स करेंगे, यहाँ पर भी ये थोड़ा सा टाइम लेगा, लेकिन जब ये यूआरएल इंडेक्स हो जाएगा तो Google हमारे सारे backlinks को क्रॉल कर लेगा। देख सकते हैं आप ये टेस्टिंग चल रही है, सबमिट हो चुकी है रिक्वेस्ट। तो एक बार हम इसे टेस्ट कर लेंगे टेस्ट लाइव यूआरएल पर क्लिक करके। दोस्तों हम में से काफ़ी सारे लोगों का ये सवाल होगा कि आखिर हम ये कर क्यों रहे हैं। तो आप पहले तो ये देख सकते हैं कि यूआरएल अब Google पर अवेलेबल है। तो दोस्तों हम ये ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि जब हम 100 वेबसाइट्स पर जाकर 100 लिंक बनाते हैं तो हमें नहीं पता कि Google उन 100 यूआरएल को कब तक जाके क्रॉल करेगा, है ना। और जब हम उसे एक ही जगह पर लाकर पेस्ट कर देंगे, एक ही ब्लॉग के अंदर डाल देंगे और उसे हम इंडेक्स पे लगा देंगे, तो इससे फ़ायदा ये होगा कि वो 100 के 100 यूआरएल एक बारी में क्रॉल हो जाएंगे। साथ के साथ हम यहाँ पे इसे इंडेक्सेशन के लिए लगा सकते हैं, लेकिन हम जहाँ जिस वेबसाइट पर लिंक बना रहे हैं उसे तो हम अपने क्रॉलिंग पर लगा नहीं सकते, तो इसलिए हम ये सब करते हैं। दोस्तों, ऐसा करने से आपके backlinks ना सिर्फ जल्दी क्रॉल हो जाएंगे बल्कि जल्दी इंडेक्स भी हो जाएंगे। तो दोस्तों, ये थी हमारी पहली टेक्निक। तो चलते हैं अपनी अगली टेक्निक की तरफ। तो दोस्तों, ये टेक्निक भी हमारी पहली टेक्निक की तरह टू स्टेप सिंपल प्रोसेस है। तो इसमें हमें सबसे पहले drive dot Google dot com पर जाना होगा। दोस्तों, इससे पहले हम आगे बढ़े, मैं आपको बता दूं कि ज़्यादा से ज़्यादा 50 से 100 लिंक्स ही अपने एक Google डॉक में पब्लिश करें, क्योंकि इससे होता यह है कि अगर हम ज़्यादा लिंक पब्लिश कर लेते हैं तो Google के नज़रों में हम स्पैमर की नज़र पे दिखाई देते हैं। तो हमें ध्यान रखना है कि हम ज़्यादा से ज़्यादा 30, 50 या ज़्यादा से ज़्यादा 100 लिंक्स पब्लिश करें। तो दोस्तों, जैसे कि आप देख सकते हैं हमारी ड्राइव खुल चुकी है। तो हमें अब यहाँ पे न्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर जाकर हमें Google डॉक पर क्लिक करना है। दोस्तों, जितने में Google डॉक खुल रहा है हमें उन लिंक्स को कॉपी कर लेना है जो हमने बनाई है अपनी वेबसाइट के लिए। तो मैं उन लिंक्स को कॉपी कर लेता हूँ सबसे पहले। तो दोस्तों, इन्हें कॉपी करके हमें जाकर सबसे पहले Google डॉक में पब्लिश कर देना है। सो दोस्तों, इन URLs को कॉपी करने के बाद हमें अपने Google डॉक पर जाकर इन्हें पेस्ट कर देना है। दोस्तों, पेस्ट करने के बाद वाला प्रोसेस बहुत ही ध्यान देने योग्य है। तो हमें ध्यान देना होगा कि हमें इस फाइल सेक्शन पर क्लिक करने के बाद पब्लिश टू द वेब इस ऑप्शन पर क्लिक कर देना होगा, पब्लिश बटन दबा देना होगा और इससे आपका जो Google डॉक है वो वर्ल्ड वाइड वेब पर पब्लिश हो जाएगा। दोस्तों, आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि Google वेबसाइट्स का क्रॉल बजट सबसे हाई होता है। तो जब आप अपनी Google डॉक को वर्ल्ड वाइड वेब पर पब्लिश कर देते हैं तो इससे आपका Google डॉक क्रॉलेबल हो जाता है और इंडेक्सेबल भी हो जाता है। जब आपका जब आपके Google डॉक पर क्रॉलर आएगा तो वो आपके क्रॉल आपके Google डॉक को आसानी से क्रॉल कर सकेगा और इसे इंडेक्स भी कर सकेगा। इससे आपके backlinks जल्दी इंडेक्स हो जाएंगे।
तो दोस्तों, ये थी वो टेक्निक्स जिससे आप अपने backlinks को 7 से 10 दिन में इंडेक्स कर सकते हैं। पर रुकिए, केवल यही दो टेक्निक्स नहीं है जिससे आप अपने backlinks को इंडेक्स कर सकते हैं। इससे और भी ज़्यादा एडवांस और पावरफुल टेक्निक्स है जिससे आप अपने backlinks को इंडेक्स कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि इस वीडियो को हम पार्ट 2 बनाएं तो कमेंट बॉक्स में कमेंट ज़रूर करें, वी वांट पार्ट 2। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी क्वेरी हो तो उसे कमेंट में ज़रूर टाइप कीजिएगा, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। तो चलिए दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं आपसे अपनी अगली वीडियो में।